बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस करेंगे Operation Research. हमारे पास उसका Lecture 5 है। हमारे चैनल का नाम Asif Mahmood Ap Mathematics है। यहाँ पे F S C, B S, B S C, M S C mathematics को पढ़ाया जाता है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आगे शेयर करें। देखें हमारे पास Important Question है, minimize of z is equal to x one minus three x two minus two x three. हमारे पास कॉन्स्ट्रेंट्स या लीनियर इनइक्वालिटीज़ है, three x one minus x two plus two x three less equal to seven minus two x one plus four x two less equal to twelve minus four x one plus three x two plus eight x three less equal to ten, x one x two x three greater equal to zero. तो देखें हम इनको चेंज करेंगे। हमारे पास इनइक्वालिटी है three x one minus x two plus two x three less equal to seven. तो मैंने क्या बताया था, जो लेस देन इक्वालिटी होगी उसमें हम वेरिएबल ऐड करेंगे, जिसको लिखेंगे हम, यहाँ लिख देता हूँ three x one minus x two plus two x three. देखें ये लेस देन है तो इसमें हम वेरिएबल ऐड करेंगे x one is equal to seven और इनइक्वालिटी को चेंज कर दिया मैंने इक्वालिटी में। नेक्स्ट देखें minus two x one plus four x two, ये भी लेस है, इसमें भी हम वेरिएबल को ऐड करेंगे x two is equal to twelve और minus four x one plus three x two plus eight x three plus S three is equal to ten. देखें अगर लेस इनइक्वालिटी होगी तो आप नॉन बेसिक वेरिएबल यानी S one S two S three को ऐड करेंगे। अगर यहाँ पे कोई इनमें से कोई इनइक्वालिटी ग्रेटर होती तो वहाँ पे हमने इसको क्या करना था, नॉन बेसिक वेरिएबल को सब्ट्रैक्ट करना था हमने। तो हमारे पास इक्वेशन बन गई minimum of x one minus three x two minus three x three. तो मैंने इसको कहा, इसको कैसे लिखेंगे आप, इसको आप लिखेंगे मिनिमाइज ऑफ जेड, इसको ये अगर माइनस हो जाएगा minus x one plus three x two plus two x three is equal to zero. जब आप इसको टेबल फॉर्म में इसको चेंज करेंगे तो मैंने क्या बोला था, जेड हमारे पास जो बेसिक वेरिएबल है x one x two x three, x one x two x three, non basic variable S one S two S three, S one S two S three, और जो लास्ट हमारे पास जो कॉलम होगा वो शो करता है सोल्यूशन को। तो हमारे पास जो नॉन बेसिक वेरिएबल थे S one S two S three, वो हम कॉलम फर्स्ट में लिखेंगे। तो देखें लिखें इसको, हमारे पास क्या है, एस वन का कोएफिशिएंट बराबर ये ज़ीरो के करना है आपने इसको, क्या है माइनस वन क्या है थ्री एक्स टू का कोफिशिएंट, एक्स थ्री का two, S one S two S three zero, तो हमारे पास बराबर क्या है ज़ीरो के। अब हम लिखेंगे एस वन, तो देखें एस वन इसमें है, एक्स वन का कोफिशिएंट थ्री, एक्स टू का coefficient minus one, S three का कोफिशिएंट टू, एस वन का कोफिशिएंट वन। देखें इसमें एस टू एस थ्री नहीं है, दोनों कोफिशिएंट क्या होंगे ज़ीरो ज़ीरो, बराबर किसके है सेवन के। इसी तरह एस टू, देखें इसमें एस टू आ रहा है, एक्स वन का coefficient minus two, S two का कोफिशिएंट फोर, एक्स थ्री नहीं है तो उसका कोफिशिएंट क्या हो गया ज़ीरो, एस वन नहीं है तो उसका कोफिशिएंट ज़ीरो, एस टू का कोफिशिएंट वन, एस थ्री नहीं है वो भी क्या हो गया ज़ीरो, बराबर क्या आ गया ट्वेल्व। इसी तरह एस थ्री इसमें आ रहा है, एक्स वन का coefficient minus four, S two का कोफिशिएंट थ्री, एस थ्री का coefficient eight, S one S two दोनों नहीं है क्या हो गया ज़ीरो, एस थ्री का कोफिशिएंट वन, बराबर क्या है ट्वेल्व। तो मैंने क्या बोला था, जो नेगेटिव हो, एस जो जेड वाली रो है नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो, जो सबसे बड़ा कोफिशिएंट होगा वो क्या है एस थ्री, वो किसका है एस टू का कोफिशिएंट है। इसका मतलब जो एक्स टू है ये हमारे पास इंटरिंग वेरिएबल हो जाएगा। तो मैंने क्या बताया था, इसके सामने जो आप रेशो लेंगे, मैंने बोला था कि नेगेटिव वैल्यू नहीं आप लेंगे, इसकी जो रेशो है वो नेगेटिव नहीं आनी चाहिए। आपने पढ़ा था, मैंने प्रीवियस Lecture में आपको बता चुका हूँ कि इसमें नेगेटिव पॉजिटिव आ सकता है। जो सबसे बड़ा कोएफिशिएंट होगा, बेशक वो पॉजिटिव में हो या नेगेटिव में हो, वो इंटरिंग वेरिएबल होगा। इनकी हम इसके साथ रेशो लेंगे, नेगेटिव रेशो नहीं आप लेंगे। लिखा हुआ है एल्गोरिदम में, आप लें ट्वेल्व को डिवाइड करें आप फोर पे तो क्या आएगा थ्री, और आप टेन को डिवाइड करें थ्री पे तो three into one over three. तो देखें कौन सी रेशो आई है, छोटी रेशो। आप स्मॉलेस्ट रेशो लेंगे, स्मॉलेस्ट पॉजिटिव रेशो। ये क्लियर कर लें कि जो स्मॉलेस्ट रेशो हो और पॉजिटिव हो, नेगेटिव रेशो को आप क्या कर देंगे इग्नोर। तो देखें छोटी रेशो कौन सी आई थ्री, इसके सामने है एस टू, इसका मतलब एस टू हमारे पास बेटा लिविंग वेरिएबल आ गया। देखें जो सबसे छोटी रेशो होगी, ये देखें ये सबसे छोटी रेशो है, ये बड़ी है, जो छोटी रेशो होगी और पॉजिटिव, नेगेटिव रेशो को आप इग्नोर करें, नेगेटिव रेशो नहीं आप लेंगे, ये आपका लिविंग वेरिएबल हो गया। और जो जेड वाली रो है उसमें जो सबसे बड़ा कोएफिशिएंट होगा वो नेगेटिव हो या पॉजिटिव हो, इसमें नेगेटिव पॉजिटिव हो सकता है, जो सबसे बड़ी वैल्यू होगी बेशक वो नेगेटिव में हो या पॉजिटिव में हो, वो आपका क्या होगा इंटरिंग वेरिएबल। देखें एस टू हमारा इंटरिंग वेरिएबल होगा और एस टू हमारा लिविंग वेरिएबल। आप चेक कर लें नेक्स्ट पेज पे, तो देखें यही रेशो मैंने ली, ये हमारे पास क्या करेंगे, फोर को डिवाइड करेंगे ट्वेल्व पे और टेन को डिवाइड करेंगे थ्री पे। तो देख लें जो सबसे बड़ी रेशो है वो बेटा हमारा इंटरिंग वेरिएबल है और एस टू हमारा लिविंग। देखें ये लिविंग इसकी जगह पे क्या आ जाएगा एक्स टू। और मैंने आपको बेटा क्या बताया था कि अब आपके पास एस टू आ गया तो ये एस टू के कॉफिशिएंट है, तो एस टू इसके सामने आया, इसका कॉफिशिएंट क्या होना चाहिए वन। क्यों वन बेटा, इसकी मदद से हम ऊपर ज़ीरो करेंगे, इसकी मदद से हम नीचे ज़ीरो करेंगे। तो मैंने क्या बोला था कि आपने कौन सा मेथड अप्लाई करना है, गॉस जॉर्डन मेथड। तो गॉस जॉर्डन मेथड क्या होता है बेटा कि डायगोनल में वन हो उसके नीचे वाले एलिमेंट ज़ीरो, फिर डायगोनल में वन हो ऊपर नीचे ज़ीरो, फिर वन हो ऊपर नीचे ज़ीरो। ये हमने इसको चेंज करना है क्योंकि हमारे पास जो बेसिक वेरिएबल है वो थ्री हैं, S one S two S three. तो हमने थ्री क्रॉस थ्री की हमने आइडेंटिटी लेके आनी है। हमारा काम क्या है कि यहाँ पे क्या हो वन, हम इस पूरी रो को फोर पे डिवाइड कर देंगे। इसको करें फोर पे डिवाइड माइनस वन, इसको फोर पे डिवाइड करें, इसको फोर पे, इसको फोर पे, इसको फोर पे डिवाइड करें, इसको फोर पे और इसको आप फोर पे डिवाइड कर लें। आप बेटा इसी की मदद से हमने ऊपर भी ज़ीरो कर दिया, नीचे भी ज़ीरो। ये मैंने क्या अप्लाई किया, गॉस जॉर्डन मेथड। उसके बाद आप देखें, उसके बाद आपके पास जब ये आपने प्रोसेस मुकम्मल कर लिया, उसके बाद देखें अब सबसे बड़ी रेशो क्या है टू, सबसे बड़ी रेशो टू। देखिए माइनस थ्री बाई टू भी छोटी है और वन बाई टू भी क्या है छोटी है, तो सबसे बड़ी रेशो क्या है टू। इसका मतलब S three entering variable, S three entering variable, और आप इसके मुताबिक आप लें रेशो। देखिए नेगेटिव के साथ रेशो नहीं ले सकते और ज़ीरो के साथ, क्यों ये इन्फिनिटी हो जाएगी ना, आप नेगेटिव को छोड़ देंगे और ज़ीरो को। आप लें इसके इसके साथ रेशो क्या आएगा फाइव ओवर टू, ये आएगा टू पॉइंट फाइव। इसकी इसके साथ रेशो लेंगे जब आप वन ओवर एट को डिवाइड करेंगे आप एट से तो क्या आ जाएगी वन। तो बेटा ये रेशो क्या है सबसे छोटी रेशो है, तो ये किसके सामने है देखें टू पॉइंट फाइव बड़ा है, वन क्या है छोटा, एस थ्री। इसका मतलब एस थ्री मेरा लिविंग वेरिएबल बन गया, लिविंग वेरिएबल, और एस थ्री मेरा इंटरिंग वेरिएबल। देखें इसकी जगह पे क्या आ जाएगा एक्स थ्री। तो देखें बेटा एक्स थ्री का आपके पास जो कॉफिशिएंट है वो ये है एक्स थ्री का, ये देखें एक्स थ्री, ये अब आपके पास है एक्स थ्री का कॉफिशिएंट। अब आप ये आपके सामने आ रहा है एस थ्री, तो बेटा इसको आप क्या करेंगे वन, इस एक पूरी इक्वेशन को आप डिवाइड कर देंगे एट पे, डिवाइड करें इसको एट पे माइनस फाइव से, इसको एट पे डिवाइड करें, इसको एट एट पे डिवाइड करें वन, इसको एट पे डिवाइड करें, इसको एट डिवाइड पे करें थर्टी टू, इसको एट पे डिवाइड करें वन ओवर एट, इसको एट पे डिवाइड करें क्या आ गया वन, वन बाई एट। तो आप बेटा इसकी मदद से आप ऊपर क्या करेंगे ज़ीरो।
क्या करेंगे, ये तो पहले ज़ीरो है जी बेटा, ये हमारे पास क्या आ गया वन, ये वन आएगा ना, इसको हम क्या करेंगे माइनस टू से मल्टीप्लाई, तो आंसर क्या आ जाएगा ज़ीरो। अब हमारे पास आगे आपको रेशियो निकालने की कोई ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि एक्स टू भी आ गया एक्स थ्री। अब कौन सा वेरिएबल हमारे पास बचा एस वन, तो इसका मतलब ये रेशो आप चेक करें या ना करें एक ही बात है। आप देखो उसने चेक की हुई है, क्योंकि नेगेटिव रेशो भी नहीं लेंगे, ये को दोनों नेगेटिव है, नेगेटिव की रेशो हम नहीं लेंगे, तो सिर्फ एक ही इसकी रेशो लेंगे, सिर्फ एक ही वेरिएबल बचा। इसका मतलब कि X one entering variable, entering variable और बेटा हमारे पास जो है एक्स वन वो क्या है लीविंग वेरिएबल, इसकी जगह पे क्या आ जाएगा एक्स वन। तो बेटा इसको हम क्या करेंगे वन, तो ये वन उसी वक्त होगा जब ट्वेंटी फाइव ओवर एट को मैं डिवाइड करूंगा ट्वेंटी फाइव ओवर एट से। तो इस पूरी इक्वेशन को आप डिवाइड कर दें, वन ये ज़ीरो ये वन, इसको आप डिवाइड करेंगे जब ट्वेंटी फाइव ओवर एट से तो वो क्या आ जाएगा एट ओवर ट्वेंटी फाइव। इसको आप डिवाइड करेंगे ट्वेंटी फाइव ओवर एट से एट ओवर ट्वेंटी फाइव, इस पूरी इक्वेशन को डिवाइड करेंगे तो देखें हमारे पास ये इक्वेशन आ जाएगी। आप क्या करेंगे इसकी मदद से बेटा आपने नीचे क्या कर दिया ज़ीरो, तो देखें ये क्या आ गया हमारे पास गॉस जॉर्डन मेथड। तो ये वैल्यू किसकी है एक्स थ्री की, ये वैल्यू एक्स टू की, ये वैल्यू एक्स वन की, और ये वैल्यू किसकी है जेड की। X one X two X three X Z की value minus three one nine over twenty five. अब मैं मैं आपको थोड़ा सा बड़ा प्रोसेस आपको क्लियर कर देता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो। तो देखें ज़रा गौर करें, मैंने क्या बताया था आपको, आपका फोकस मुकम्मल जो है वो इस पेज की तरफ हो। हमारे पास z आ गया, X one X two X three S one S two S three और ये सोल्यूशन टेबल ज़ीरो। तो देखें हमारे पास minus one three two zero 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 और हमारे पास आप देखें X S one X two S three, ये मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि ये अब क्या बनेगा इंटरिंग वेरिएबल, ये इंटरिंग वेरिएबल और ये लीविंग वेरिएबल। तो ये एक्स टू की जगह पे अब क्या आ जाएगा एस एक्स टू, तो three minus one two one zero zero seven, हाँ जी minus two four zero zero one zero twelve minus four three eight zero zero one ten. तो बेटा क्या करेंगे आपके पास क्या आ गया एक्स टू, देखिए इधर से ये एक्स टू इधर से ये एक्स टू है, तो ये देखिए सामने इसको आप क्या करेंगे वन। बेटा देखोगे एक्स टू क्या लिविंग, इसको हम क्या करेंगे जो एक्स टू जिसको आपने उस एक्स टू के सामने इस क्वेश्चन को क्या करेंगे हम वन। इस पूरी इक्वेशन को मेरे बेटे आप डिवाइड कर दें फोर पे, तो फोर पे डिवाइड करेंगे जब आप इसको Z minus one three two zero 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 zero, S one three minus one two one zero zero seven. पूरा वो हमने डायरेक्ट किया, आपने पूरा पेपर में आप कर दें बेशक। एक्स टू हमारे पास करें इसको फोर पे divide, minus one by two इसको फोर पे डिवाइड, वन इसको फोर पे डिवाइड, जीरो फोर पे इसको फोर पे divide, one by four four इसको फोर पे डिवाइड करें three, X A S three minus four three eight zero zero one ten. आप बेटा इसकी मदद से ऊपर ज़ीरो करेंगे, इसकी मदद से नीचे ज़ीरो करेंगे। क्या करेंगे हम इसको ऊपर भी ज़ीरो करना ना अपने, इसकी इसको क्या करें, इसको प्लस करेंगे, नीचे इसको क्या करेंगे माइनस थ्री से मल्टीप्लाई। तो देखें नेक्स्ट प्रोसेस हमारे पास ये z की वैल्यू करें, काम करना शुरू आप इसको ज़ीरो करेंगे, क्या करेंगे इसको इसमें से ऐड कर देंगे, करें ऐड एक्स टू हमारे पास एस वन और एस थ्री। तो देखें इसको हमारे पास आ गया एक्स टू की value minus one by two one zero zero one by four zero three. करें मेरे बेटे इसको इस, इसको इसको इसमें से ऐड करें, three minus one by two six और वन फाइव बाई टू, इसको इसमें ऐड करें ज़ीरो, इसको इसमें ऐड करें टू, इसको इसमें ऐड करें वन, इसको इसमें ऐड करें वन बाई टू, इसको इसमें ऐड करें ज़ीरो, इसको इसमें ऐड करेंगे तो टेन। आप बेटा ये कैसे ज़ीरो होगा, इसको करेंगे हम माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करें, इसको माइनस थ्री से मल्टीप्लाई, पूरी प्रो को करते हैं बेटा मल्टीप्लाई करें, इसको माइनस थ्री से मल्टीप्लाई प्लस थ्री बाई टू इसमें ऐड कर देंगे तो क्या आ गया minus two one by two, इसको करें माइनस थ्री से मल्टीप्लाई ज़ीरो, इसको करें माइनस थ्री से मल्टीप्लाई टू, इसको करें माइनस थ्री से मल्टीप्लाई ज़ीरो, इसको करें माइनस थ्री से मल्टीप्लाई माइनस थ्री बाई फोर, इसको करें माइनस थ्री से मल्टीप्लाई ज़ीरो, इसको करें माइनस थ्री से मल्टीप्लाई तो क्या आ गया माइनस नाइन। इस तरह नीचे ज़ीरो करेंगे, क्या करेंगे माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करें इसको माइनस थ्री से multiply positive three by two minus four eight minus eight और माइनस फाइव बाई टू, इसको इसमें से करें माइनस ज़ीरो, इसी तरह इसको करें माइनस थ्री से मल्टीप्लाई एट, इसको करें माइनस थ्री से मल्टीप्लाई ज़ीरो, इसको करें माइनस थ्री से मल्टीप्लाई माइनस थ्री ओवर फोर, इसको माइनस थ्री से वन, इसको माइनस थ्री से nine, nine plus ten one. तो आप चेक कर सकते हैं ये हमारे पास देखें यही वैल्यू है, देख लें आप five by two zero two one by four zero five, और देख लें minus one by two one zero zero one by two four zero, check कर लें आप minus five by two zero eight zero minus three one one one. अब उसी के बाद देखें फिर वही इंटरिंग वेरिएबल, फिर बेटा आप क्या करेंगे, अब आपके पास क्या आ गया एक्स थ्री, एक्स थ्री देखें एक्स थ्री ये है और ये, इसको हम क्या करेंगे वन, इस बेटा पूरी इक्वेशन को आप एट पे डिवाइड कर देंगे, फिर बेटा इसी की मदद से हम ऊपर ज़ीरो करेंगे। ये वैसे आपने ए, क्या कहते हैं एफ एस सी में भी बेटा आपने डिस्कस किया है और बी एस सी में, जिसको बोलते हैं Gauss Jordan method, Gauss Jordan method, या इसको बेटा हम रिड्यूस एचलॉन फॉर्म भी बोलते हैं। ये वही प्रोसेस है जहाँ हमने, क्योंकि हमने डायरेक्ट डिवाइड कर दिया है वन पे, देखें वन है, साथ ही हमने ऊपर नीचे उसको प्लस माइनस करके उसको ज़ीरो ज़ीरो कर दिया आपने। तो ये आप इसकी अच्छी तरह प्रैक्टिस करें गॉस जॉर्डन मेथड की। ये आप न्यूमेरिकल एनालिसिस में भी डिस्कस करते हैं, आपने Operation Research में भी आपने इसको डिस्कस किया, और आपने इसको बीएससी जो है आपके पास ए, जो मैथमेटिकल मेथड है उसमें भी आप इसको बेटा जो है आपके पास है लीनियर अलजबरा जो आप सेमेस्टर टू में पढ़ते हैं उसमें भी आपने इसको डिस्कस किया है एचलॉन फॉर्म और रिड्यूसर में। हमारा मेन यही टारगेट है कि इंटरिंग वेरिएबल और लीविंग वेरिएबल कैसे चूज़ करते हैं, वो मैंने आपको बेहतरीन तरीके से बता दिया। इसको आप अच्छे तरीके से मेरे बेटे तैयार करें।